आदिपुरुष रिलीज हुई और साथ में बहुत सारी कॉंट्रवर्सी लेकर आई फिल्म के डायलोग लिखने वाले राइटर सहाब को जान से मारने की धम्ती तक मिल गई लेकिन दूसरी तरफ फिल्म बनाने वाले लोग इन सबसे हटके एक दूसरी दुनिया में जी रहे हैं रोज एकदम इमानदारी से अपने सोशल मीडिया पर फिल्म ने कैसे सौ करोड देर सो करोड की कमाई कर ली यह बता दिया जाता है इवन फिल्म में काम करने वाली अक्रिस क्रिती से अनने सोशल मीडिया पर एक वीडियो डाला जुसका टाइटल है फोकसिंग उन चीर्स एंड क्लैप्स मदलब एक तरफ पब्लिक का गुसा तो दूसरी तरफ फिल्म में काम करने वाले लोगों का घमन उनके हिसाब से तो सची ओर्डिन्स ताली बजा रही है ये गाली देने वाले लोग जो सोशल मीडिया पर कुछ इस तरीके के वीडियो जाल रहे हैं इनको तो पैसे मिले हैं फिल्म को बदनाम करने के तो मैंने सोचा क्यों ना आपको आदी पुरुष फिल्म के कलेक्शन की असली सचाई बताई जाए ऐसी बातें जो हमेशा परदे के पीछे रहती हैं कोई भी फिल्म बनाने वाली कमपनी ये कभी नहीं चाहेगी कि पब्लिक को ये सब पता चल जाए लेकिन अब जब पब्लिक कोई जूटा बुला जा रहा है पैसे मिले हैं एक एक आदमी को फिल्म की बुराई करने के ऐसे इलजाम लग रहे हैं ये सबकुछ सुनने के बाद मुझ बन रखना शायद मेरे लिए सबसे बड़ा अफराद होगा तो सबकी पोल खोलती हूँ मैं टोटल 10 पॉइंट्स बताऊंगी ऐसी बाते जो आज से पहले आपको किसी ने नहीं बताई हूँगी लेकिन आदी पुरुष का सच इनी में कहीं छुपा है पॉइंट नमबर वन बॉलिवुड के सबसे बड़े डिरेक्टर्स में से एक है करन जोहर इनका एक इंटरविव है 2021 का जिसमें ये परसेप्शन शब्का जिक्र करते हैं मतलब किसी चीज को देखकर इंसान किस तरीके से रियाक्ट करता है उसको भी कंट्रोल किया जा सकता है अगर उसके अगल बगल वाले लोग उसको کंफ्यूज कर दें करन जोहर ने साफ बोला ये जो फिल्म रिलीज होने के बाद स्टार्व्हाला चार्ट आपके सामने रखा जाता है फिल्म बनाने वाली companies की तरफ से ये फिल्म की release से पहले ही तयार कर लिया जाता है मतलब फिल्म बिना देखे ही stars पहले दे दिये जाते हैं इवन हर एक point के नीचे क्या लिखना है कैसे लिखना है एक एक शब्द खुद फिल्म बनाने वाले बताते हैं जिनको पैसे देकर बुलाया जाता है किसी भी celebrity की photo खीचने को लेकिन हमेशा celebrity ऐसे react करेगा जैसे उसको कुछ पता ही नहीं था यही होता है perception create करना जब आप किसी फिल्म को देखकर घर लोटो दिमाग में सिर्फ बुरी बातें घूम रही हो तो उसका collection सिर्फ इंडिया नहीं worldwide बताया जाता है जरा हटके जरा बचके नाम की फिल्म आई जिसको लोगों ने काफी पसंद भी किया लेकिन उसका collection हमेशा इंडिया से कितना आया यह बताया गया लेकिन जैसे ही आदी पुरुष रिलीज होती है और पहला दिन खतम होता है अगले दिन पबलिक के सामने 140 करोड worldwide लिकर एक poster डाला जाता है सिर्फ आदी पुरुष नहीं इवन जब शारुक खान की फिल्म पठान आई तब 106 करोड day 1 worldwide लिकर जश्ट मनाया गया जबकि क्या आपको पता है आदी पुरुष के 140 करोड में से इंडिया के अंदर सिर्फ 86 थे बाकी 41 करोड बहार से बताये गए लेकिन इस मामले में सबसे शॉकिंग फिगर है ऐसे स्राजा मॉली की फिल्म RRR का वहां तो आपके होशी उठ जाएंगे वर्ल्ड वाइट पहले दिन 223 करोड जबकि इंडिया से सिर्फ 133 करोड आया हिंदी ओनली 20 करोड जबकि विदेश में आल्मूस 100 करोड कमाये पहले दिन ये वर्ल्ड वाइट वाला गेम क्यों शुरू किया गया आपको बताऊं मैं एकदम असली सीक्रेट क्योंकि global box office number का حसाब किताब रखने वाली कोई website या फिर कमपनी है ही नहीं कितना सही कितना गलत किसी को नहीं पता ये worldwide figure सिर्फ फ्ल्म बनाने वाले production house यी audience के सामें रखते हैं इसमें कितना दूद कितना पानी सिर्भ भ़ली जानते हैं पॉइंट नमबर तीन आदीपुरुष जब रिलीज होने वाली थी तो काफी जगे न्यूस चल रही थी कि रनबीर कपूर ने 10,000 टिकेट्स खरीदे बच्चों के लिए और भी काफी सिलेबरिटीज के नाम लेकर सबको 10,000 टिकेट्स बेचे गए थे फिल्म के इसका हला भी खूग किया गया लेकिन फिल्म रिलीज होने के बाद आपने से किसी ने भी क्या किसी एक स्कूल वाले बच्चे का विडियो देखा जो फिल्म सच में देख रहा था इन टिकेट्स पर नहीं देखा होगा वो इसलिए क्योंकि 10,000 टिकेट्स वाला गेम कोई नया नहीं है बहुत पहले से चल परे में पता कैसे नहीं चला यहीं से निकलता है अपना पॉइंट नंबर चार किसी चीज को इतनी बार रिपीट करो कि सामने वाले को जूट सुनने की आदत ही हो जाए और वो गलती पकड़ी ना पाए कभी शक ना हो कि जो उसने देखा या फिर सुना उसमें एक परसंट वालों को पता है कि यह पिक्चर बिल्कुल नहीं चलेगी अक्षे कुमार की फिल्माई सेलफी सिर्फ साथ हजार टिकेट्स बिके एडवांस में मुश्किल से दो करोड का बिजनिस किया पहले दिन क्या सच में आपको लगता है तीस साल से जो एक्टर फिल्म इंडस्ट्र कम हुआ जिससे ओपनिंग नीचे गिर गई उस लाइन जादा आता तो पूरा गेम ही एक्सपोज हो जाता पॉइंट नम्बर 5 ज़रा ध्यान से सुनिएगा शायद आपको अपने कानों पे भरोसा ही नहीं होगा फिल्म लाइन का सबसे बड़ा सच छुपा है इसके अंदर जाल के बीच में मकडी देखी है वो मैं और आप हैं बस पर कितना है कि ये जाल मैंने और आपने नहीं बलकि फिल्म वालों ने तयार किया एक्चिली फिल्म जब रिलीज भी नहीं होती न उससे पहले ही अपना पूरा पैसा रिकवर कर लेती है जी हाँ फिर चाहे उसका बजट 600-700 करोड क्यों नहों नुकसान एक पैसे का नहीं होगा आदी पुरुष का ओफिशल जो बजट नंबर है वो कहीं न कहीं 500-500 करोड की बीच में जाके बैठता है ऐसा रिपोर्ट्स में लिखा गया अब ज़रा हिसाब लगाईए बजट की रिकवरी 100% पूरी हो गई यहां मैं और आप Friday फिल्म ने कितना कमाया Monday कितना कमाया यह सोचके उल्लू बने जा रहे है उपर डमरू बज़ रहे हैं मैं और आप नाच रहे हैं जबकि फिल्म अपना पैसा पहले ही पीछ चुकी है यह है अपनी फिल्म इंडस्ट्री का सबसे बड़ा सच पॉइंट नमबर 6 एक बड़ी गलती भी हो गई है आदी पुरुष फिल्म के मेकर से इन्होंने 500-600 करोर बजट का गाना गाके फिल्म का हाइप तो बना दिया रिलीस से पहले लेकिन बाद में ये बजट फिल्म के लिए बिल्ली के गले में बंधी हुई घंटी की तरह हो गया जहां वो बिल्ली जाएगी उससे पहले घंटी की आवाज सुनाई देगी इसके ठीक उल्टा गेम खेला एक लो बजट फिल्म दे केरला स्टोरी ने इनके पास बजट था नहीं इसी वे शुरुआत में उसके बारे में कोई बात ही नहीं की जबकि आदी पुरुष में बजट अल्रेडी हाई बोल दिया गया इसी वे जो पहले दिन 140 करोड का नंबर भी बोला गया तो भी लोग सोच रहते हैं ये 607 समय कैसे बदलेगा पॉइंट नंबर साथ को समझने के लिए आपको कल्यूग के बारे में थोड़ा सा जानना पड़ेगा कल्यूग है असुर कली का यूग जो लोगों के दिमाग से खेलता है उनकी सोचने की शक्ती धीरे धीरे खतम करके उनसे बुरे काम कराता है और कली के दो सबसे बड़े सिपाही है कोका और विकोका जिनको वरदान है अमर होने का जब तक वो एक दूसरे के साथ हैं अलग हुए तो कमजोरी पकड़ ली जाएगी अपनी फिल्म लाइन में ये असुर कली कौन है जानते हो वो लोग जो फिल्म बनाते हैं ये पबलिक के दिमाग को मैनिफलेट करते हैं बहुत आसानी से सही गलत के बारे में सोचने तक नहीं देंगे आपको जबकि कोका और विकोका कौन है सोचल मीडिया प्लस पियार एजेंसी आपको मालुम है जो फोन, टीवी, कंप्यूटर, लैप्टॉप आपके घर में शांती से पड़े हैं उनमें जो स्पीकर और कैमरा है वो 24 गंटे आप पे नजर रखते हैं अगर गलती से आपने एक बार आदी पुरुष नाम दिया तो हर जगे सिर्फ भई दिखाया जाएगा इसको बोलते हैं डिजिटल ब्रेन वाशिंग पॉइंट नमबर आठ हनुमान जी के लिए एक सीथ खाली रखी गई हर थियेटर में क्योंकि जब जब रामायन होती है हनुमान जी देखने आते हैं डिरेक्टर ने बोला जबकि फिल्म के बाद राइटर सहाब बोले हमने रामायन नहीं बनाई हमारी फिल्म आदी पुरुष है जो रामायन से इंस्पायरड है वो रामायन नहीं है दोनों statement एक दूसरे से बिलकुल अलग लेकिन दोनों में एक शब बिलकुल same to same रामायन इस रामायन का ही तो पुरा खेला है भीया फिल्म बनाना और फिल्म बेचना दो अलग बाते हैं यकीन मानी 10% ध्यान देते हैं फिल्म बनाने पर बाकी 90% इसको बेचने पर दिमाग लगाते हैं आपने सुना होगा cinema को society का आईना बोला जाता है इसका reason कभी पूछा किसी से लॉजिकली आपको समझाओं तो इसका मतलब ये है कि real world में जो चल रहा है न वो cinema में धीरे-धीरे घुश जाएगा नहीं समझे दक कश्मीर फाइल जाई छोटे बजट की फिल्म कमाई सोच से काफी जादा फिर दक केरला स्टोरी का आना और पबलिक के दिमाग पे छा जाना ये फिल्म में अचानक से काम क्यू करने लगी क्योंकि इनका टॉपिक अब relevant हो चुका है लोग इनके बारे में बात करते हैं इसलिए cinema में इनको देखने जाते हैं इसलिए फिल्म आदी पुरुष के सब्जेक को फिल्म बेचने के लिए इस्तिमाल किया जा रहा है एक जो section of society है उसको घंटा फर्क नहीं पड़ता फिल्म अच्छी है या बुरी फिर चाहे controversy करनी पड़े या फिर dialogues की ऐसी तैसी फिल्म बेचना फिल्म अच्छे होने से जादा जरूरी है रामायन शब को भूले नहीं दिया जाएगा किसी कीमत पे पॉइंट नमबर नौ तीन दिन में 340 करोड का नमबर आया लोगों ने बहुत शोर मचाया लेकिन चौथे दिन ऐसा क्या हुआ कि सारी language मिला के इंडिया में बस 20 करोड कलेक्शन worldwide 35 इतना बड़ा अंतर कैसे आ सकता है यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा फिल्म में पैन कि तीन दिन पिक्चर पैसा पीतेगी उसके बाद खतम और टेल्गू में जब नमबर हाई जाता है न तो फिल्मेकर्स उसका इस्तेमाल करके हिंदी ओडियंस को इशारा करते हैं देखा फिल्म का हाइप कितना है अरे कुछ तो बात होगी तुम लोग भी टिकेट बुक करो वरना बाद में सुसाइटी के सामने क्या मू दिखाओगे लेकिन इसका उल्टा करके देखो कभी हिंदी में नमबर 50 करोड होगा लेकिन साउथ ओडियंस कभी मैनिपिलेट नहीं होगी शर्ट लगा लो 5 करोड बिजनस नहीं मिलेगा यही हुआ पठान के साथ हिंदी में पैसा कमाया रिकॉर्ड तोड लेकिन साउथ बेल्ट में नमबर ना के बराबर था इसलिए आदिव पुरुषकुना जान गूचकर एस प्रॉपर बॉलिवुड फिल्म नहीं बेचा गया उसको तेल्गू इंडस्री से निकलने वाली एक पैनल इंडिया फिल्म की तरह बे इसको ना तो खरीदा जा सकता है और नहीं आज तक कि कभी किसी से हारा है चोटी सी छोटी फिल्म को आसमान तक पहुचा सकता है और आसमान पर बैठे लोगों को जमीन पर लाके पटक भी सकता है लेकिन पता है पहले ये वर्ड फिल्म उतना जादा तेज सुनाई नहीं द गई है, content क्या होता है, इसलिए ticket खरीदने से पहले double check करती है. शर्ट लगा लो, अगर ये YouTube पे reviews वाली category नहीं होती न, तो आदीपुरुष्ट आज भी 100-500 करोड का business छापती बिल्कुल आराम से. फिल्म के dialogues हो, या फिर makers की रामायन को गलत दिखाने की कोशिश, सब कुछ public तक पहुँचाया गया और public ने theater में अपना फैसला सुनाया. हाँ तो भया, उमीद करती हूँ, अगली बार जो आपसे पूछा जाएना कि फिल्म हिट हुई या flop, सिर्फ इतना सोच के जवाब मत देना कि उसने पैसे कितने कमाए. एक बार मेरे ये 10 points वाला वीडियो ज़रूर याद कर लेना, उसके बाद एहसास होगा, हम लोग चैस के गेम में सिफिक छोटी सी गोटी है, राजा रानी बहुत उपर बैठे हैं. अगर सच में वीडियो पसंद आया तो अगली बार से सवाल पूछेगा खुछ से, क्या आपका दिमाग वाकिए आपकी सुनता है या फिर रिमोट कंट्रोल कहीं और है? बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हूँ या फिर कुछ शिकायद करनी हो तो मैं आपको इंस्टेग्राम पर भी मिल जाओंगी, वरना थोड़ा सा इंतिजार करिए, मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में. टेक केर, बाइबाइ!